Hey guys, what's up? मेरा ना मैं रोहित और स्वागत आपका मेरे चैनल रोहिस टेक व्लॉग पर तो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अभी Flipkart और Amazon पर सेल चल रही है और iPhone 11 की जो प्राइजिंग है हुए सेल में 48,000 के राउंड आ गई है तो ऐसे में हम लोगों के मन में ये सवाल उठता है कि क्या हमें 2021 में iPhone 11 लेना चाहिए या नहीं तो आज हम इसी सवाल का जवाब देने वाले हैं तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले नीचे जो सब्सक्राइब के बटन है वो दबा दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं practical aspects की, यहां पे हम physical aspects की बात नहीं करेंगे iPhone 12 कैसा दिखता, iPhone 13 कैसा दिखता है, iPhone 11 कैसा दिखता है तो यहां पे हम practical aspects से उनकी बात करेंगे, जैसे camera हो गया, processor हो गया, डिस्प्ले हो गयी, आपकी battery performance हो गयी इस वीडियो में आपको इनी सब सवालों के जवाब मिलेंगे और आपको iPhone 11 क्यू लेना चाहिए आपको यह जवाब मिलेगा तो दोस्तों अभी जो iPhone 11 की current pricing चल रही है वो flip card पे है 49,999 रूपीज और Amazon Prime Day पे है 47,999 रूपीज और इसके ऊपर से आपको यहाँ पे card cashback भी देखने को मिलता है दोनों पे ही up to 1500 रूपीज तो ऐसे में यह जो है यह काफी अच्छी डील बन जाती है तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हुए हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे जो iPhone 11 का box आता है 2021 में वो पतला कर दिया गया है क्योंकि इसमें से charging break जो होती थी और जो earphones होते थे उनको निकाल दिया गया है तो 2021 से पहले जो iPhone 11 के box आते थे उनमें आपको charging break देखने को मिलते थी और जो lightning वाले earphones आते हैं वो देखने को मिलते थे तो दोस्तों हचले सबसे बहले हम लोग बात कर लेते हैं iPhone 11 के कामरा के बारे में का sensor obviously better है वहां पर night mode better है बट अगर आप एक budget में देख रहे हैं iPhone को तो iPhone 11 का camera आपके लिए बेस्ट है तो यहां पर अगर आप एक YouTuber है एक content creator है 4847 के around iPhone ढूंड रहे हैं आप चाहाते है आइफोन लेना इस साल तो आइफोन 11 का camera आपके लिए बेस्ट रहेगा इस प्राइज रेंज पे आइफोन 12 के लिए आपको 20,000 रुपए एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे तो उस बारे में हम आगे बात करेंगे तो दोस्तों अगर camera quality की बात करूँ तो मैं ये वीडियो भी अभी iPhone 11 पे शूट हो रही है 60fps और अगर आप मेरे चैनल पे जाएंगे कुछ पुरानी वीडियो देखेंगे कुछ पहली वीडियो देखेंगे जिनका link में आप उपर डाल दूँगा cards में तो वह जो है वह आइफोन 12 पे शूट हुई थी वहाँ पर 4K वीडियो भी आपको मिलेंगी और HD वीडियो भी आपको मिल जाएंगी तो अभी मेरी जो recent वीडियो से अगर आप वह देखेंगे तो वह सारी iPhone 11 पे शूट हुई है और पुरानी वीडियो जो है वह आइफोन 12 पर शूट हुई है तो दोस्तों क्याम्रा क्वालिटी के मामल में आपको वहां से रियल जो आपको एक्जाम्पल्स है रियल जो भी फूटेज है वह आपको देखने को मिल जाएगी तो दोस्तों अब अगर आगे बढ़ते हुए हम बात करें 5G connectivity के बारे में तो iPhone 12 को नहीं है और patchy service है आपको भी service मिलते कभी नहीं मिलती जैसा कि reviews है अगर आप इंडिया में 5G expect कर रहा है तो इंडिया में 5G rollout भी नहीं हुआ है वी testing phase में है तो rollout होने के बाद 5G को stable होने में और different cities तक या major cities तक ही connectivity पहुँचने में cities के हर एरिया में connectivity पहुचने में आपक अब तकरीबन 2-3 साल तो अराम से लग जाएंगे या हो सकता इससे भी जाता लग जाएं तो ऐसे में iPhone 12 का 5G है दो से तीन साल यूज नहीं कर पाएंगे उस connectivity option को और ऐसे में अगर आप iPhone 12 लेते हैं और 3-4 साल बाद अब फिर से phone चेंज करते हैं तो अभी आपके लिए 5G phone लेने का इतना सिंस नहीं बनता है चले दोस्तां अब बात करते हैं डिस्प्ले उसके बारे में तो यहां पर इंडिस्प्ले से वहां पर और जादा पुल्ट देखने को मिलते है वहाँ पे अच्छा ओलेड में तो अगर आप बहुत ज़दा वीडियो देखते हैं अगर आप वीडियो कांटेंट बहुत ज़दा कंजूम करते हैं तो आप अपने फून में अगर ओलेड डिस्पली वाला ही फून लेंगे तो जाधा बेटर हो ओलड डिस्पले आपको बिल्कुल सही सूट करेगी मैं यह कहूंगा कि अभी इस ताइम पर अभी जैसे जुलाई खतम होने वाला है और इस ताइम पर आप आइफोन 12 लेते हैं तो दो तीर महीने बाद नया आइफोन लांच होने वाला आइफोन 13 लांच होने वाला है जिसक में जो है आइफोन 12 के डिस्पले भी बहुत जल्दी आउपडेटेड हो जाएगी और फिर हमारा मन करेंगा कि हम आइफोन 13 ले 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 अगले साल जो की हाइए डिस्पले रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करें आइफोन 13 के आने के बाद आइफोन 12 की प्राइजि नहीं की है हमेशा से दिल्दार रहा है 2015 में जो आइफोन लाँच हुआ था आइफोन 6S उसको भी अभी 2021 में iOS 15 का सपोर्ट मिलेगा तो ऐसे में अगर आप आइफोन 11 अभी लेते हैं तो आप 2025 तक तो शौर रह सकते हैं कि आपको software updates मिलेंगे ही मिलेंगे तो software updates से front पे हमें आइफोन 12 और आइफोन 11 में कभी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है तो दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं आइफोन के प्रोसेसर्स या उनके अंदर तो चिप है उसकी तो आइफोन 11 में जो है वो A13 चिप है ऐसे में यहां पर यह नहीं है कि A14 के आने से जो A13 के चिप ह ही आपको almost same performance देती है बट यहां पर A14 में जो improvements किये गए थे उसमें से major a किये था कि उसको कम battery पर चलने के लिए बनाया गया था तो आपको यहां पर आइफोन 12 में जो battery है वो थोड़ी छोटी देखने को मिलती है compared to iPhone 11 बट दोनों का जो battery backup है वो same है तो दोस्तों अगर अगर आप content create करते हैं तो A13 की chip है उसमें भी आप game खेल सकते हैं 60Hz पे without any problem वहां पर आपको कोई lag नहीं आएगा कुछ नहीं आएगा आप stream भी कर सकते हैं साथ-साथ कोई problem नहीं होगी उस chip की वैसे तो यहां पस जो major improvement है वो मैं ही कहूंगा कि battery related या power related optimization थी A13 to A14 में तो द दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चानल को subscribe कर दीजिए तो दोस्तों अब अगर हम बात करें यहां पर जो iPhone के displays हैं जो ग्लास यूज होता है बैक में उसकी तो iPhone 12 में definitely improvements हुए थे iPhone 12 में जो अपना ग्लास था उस अगर आपके हाथ से फून गिरता रहता है आपके फून की जो बिसिकली डिस्प्ले है वो बॉजली तूट जाती है तो आप iPhone 12 को consider कर सकते हैं तो दोस्तों अब हम लास्ट में बात करते हैं यहां पर pricing और budget की तो basically different sales में आपको different pricing देखने को मिलती है तो यहां पर प्राइम अगर मैं बात करूं तो जो effective price आपको पड़ेगा वो पड़ेगा around 46,500 Amazon Prime Day पर flip card पर आपको पड़ेगा 48,500 क्योंकि दोनों पर ही maximum 1500 रुपे तक का cashback है अगर यहां पर मैं बात करूं iPhone 12 की तो iPhone 12 की जो pricing है वो है 60,000 plus card cashbacks 1500 रुपे तो वहां पर जो आपके effective pricing पड़ेगी वो पड़ेगा around 58,500 रुपीज तो दोस्तों यहां पर दोनों phones के बीच में लगबग लगबग आपको 20-22,000 रुपए तक का difference देखने को मिलता है अगर आप इस साल iPhone ले रहे हैं और आपने decide किया है कि आपको iPhone 11 लेना चाहिए तो आप definitely लीजिए बट अगर आपने वीडियो द नहां पर मेरा suggestion यह होगा कि आप 2-3 महीने wait करिए अगर आप wait कर सकते हैं अगर आप कोछ जल्दी नहीं है तो क्योंकि अभी August almost आ गया है September end में या October में Apple का launch event होगा जिसमें Apple iPhone 13 launch करेगा और कुछ नया है और devices launch करेगा iPhone 13 के जो leaks हैं उसमें कुछ major improvements होने वाली है design में अगर आपको जल्दी नहीं है आप अभी iPhone 12 एकदम से नहीं ले रहे हैं तो मैं आपको suggest करूंगा आप वेट करिए उन phones के launch होने का नए iPhone के launch होने का क्योंकि वह जादा टाइम नहीं है अभी 2-3 महीने maximum November में तो हर हाल में मार्केट में अविलेबल हो जाएंगे नए iPhone all over the world including India आप वेट करिए और अगर आपने अभी फोन लेना है अपने डिसाइड किया कि आप iPhone 11 लीजिए तो आप iPhone 11 ले सकते हैं तो दोस्तों अगर मैं बात करूं कि क्या मैं 2021 मैं मैं खुद iPhone 11 लूँगा मैं आपको बता दूं कि मैंने खुद अपने परसनल यूज के लिए या य मेरा काम अगले तीन चार साल के लिए हो गया है तो दोस्तों ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए